भारतीय खाद्य सुरक्षा एवं मानक प्राधिकरण का कहना है कि भारत में बाजार में बिक रहे खाद्य उत्पादों, खानों को लेकर लोगों की धारणा बहुत खराब है। उन्होंने कहा कि पिछले कुछ सालों में अधिकारियों ने एक लाख नमूने एकत्र किए हैं, जिनमें से तीन दशमलव सात फीसदी पदार्थ असुरक्षित, पंद्रह फीसदी खाद्य पदार्थ बिना मानकों के तैयार और नौ फीसदी पदार्थ नकली ब्रांड के पाए गए हैं। अग्रवाल ने कहा कि मीडिया में चल रही खबरों में असुरक्षित खाद्य पदार्थों का स्तर 60 से 70 फीसदी बताया गया था, उसके मुकाबले तीन दशमलव सात फीसदी का स्तर कम है। खाद्य उद्योग जगत पर अगले चार सालों में असुरक्षित खाद्य उत्पादों में स्तर को एक फीसदी या न के बराबर करने पर बल दिया। असुरक्षित खाद्य पदार्थों का मतलब ऐसे पदार्थों से है जिनमें हानिकारक बैक्टीरिया, वायरस या रसायन पाए जाते हैं। उन्होंने कहा, अगले चार सालों में हम सुरक्षित खाने के स्तर को एक फीसदी से कम या नगण्य पर, जबकि गैर मानक वाले खाद्य पदार्थों के स्तर को पाँच प्रतिशत और नकली ब्रांड के खाने को दो फीसदी पर ला सकते हैं। F S S A I प्रमुख ने कहा कि कड़ी निगरानी, बेहतर प्रवर्तन, खाद्य मानकों की समीक्षा, कीटनाशक, एंटीबायोटिक अवशेष और भारी धातुओं की नियमित निगरानी के हासिल किया जा सकता है। अग्रवाल ने कहा कि लोगों में खाद्य पदार्थों को लेकर भरोसा बहुत कम है, ऐसी धारणा की वजह से, जबकि हकीकत में ऐसा कम है। हम हकीकत और लोगों की धारणा के बीच आए अंतर को कम करने के लिए संपर्क कर रहे हैं। इस मुद्दे पर हमें कुछ ठोस कदम उठाने होंगे। उन्होंने कहा कि हमारा दूसरा लक्ष्य खाद्य पदार्थों के संस्करण उन्होंने कहा कि हमारा दूसरा लक्ष्य खाद्य पदार्थों के प्रसंस्करण और उन्हें तैयार करने में स्वच्छता का स्तर बढ़ाना है। अग्रवाल ने स्वास्थ्यवर्धक और स्थायी आहार को बढ़ावा देने की बात करते हुए कहा कि हमारा तीसरा लक्ष्य ये सुनिश्चित करना है कि देश का दो तिमाही भोजन स्वस्थ हो। F S S A I प्रमुख के मुताबिक चौथा लक्ष्य साझेदारी और नेटवर्क के माध्यम से एक मजबूत विज्ञापन तंत्र स्थापित करना है। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.